आपका सवाल है, पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। आपके ऑप्शन है ए दैनिक गति के कारण, बी वार्षिक गति के कारण, सी छमाही गति के कारण, डी तिमाही गति के कारण। आपने वीडियो क्लिक कर ही दिया है तो थोड़ा मुस्कुराए और ज्ञान लेकर जाए। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए दैनिक गति के कारण। आपका दूसरा सवाल है, सबसे बड़ा ग्रह है। आपके ऑप्शन है ए बृहस्पति, बी पृथ्वी, सी यूरेनस, डी शुक्र। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए बृहस्पति। आपका तीसरा सवाल है, सबसे छोटा ग्रह है। आपके ऑप्शन है ए मंगल, बी शनि, सी बुध, डी नेपच्यून। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी बुध। आपका चौथा सवाल है, अगुलहास धारा किस महासागर में बनती है? आपके ऑप्शन है ए प्रशांत महासागर में, बी हिंद महासागर में, सी आर्कटिक महासागर में, डी अन्य। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी हिंद महासागर में। आपका पांचवा सवाल है, निम्नांकित में से कौन देश कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है? आपके ऑप्शन है A Brazil, B Bharat, C America, D चीन। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी अमेरिका। आपका छठा सवाल है, इनमें किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? आपके ऑप्शन है A Osaka, B Tokyo, C Nagasaki, D Yokohama. आपको सवाल पसंद आ रहे हो तो कमेंट जरूर करें। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए ओसाका। आपका सातवां सवाल है, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? आपके ऑप्शन है A Jawaharlal Nehru, B Rabindranath Tagore, C Bal Gangadhar Tilak, D Vyomesh Chandra Banerjee. आपका सही जवाब है ऑप्शन सी बाल गंगाधर तिलक। आपका आठवां सवाल है, अठारह सौ सत्तावन के गदर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? आपके ऑप्शन है A Lord Canning, B Neil Armstrong, C John Mathai, D अन्य। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए लॉर्ड केनिंग। आपका नवा सवाल है, भारत भारतीयों के लिए नारा किस संस्था ने दिया था? आपके ऑप्शन है ए अशासकीय संस्था, बी आर्य समाज ने, सी ब्राह्म समाज ने, डी अन्य। आप इस तरह के वीडियो को पसंद करते हो तो लाइक करके हमें सपोर्ट करें। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी आर्य समाज ने। आपका दसवां सवाल है, विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर बहने वाली नदी है। आपके ऑप्शन है ए नर्मदा, बी सिंधु नदी, सी कोसी, डी गोदावरी। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए नर्मदा। वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताएं। Thank you.